Hello friends, welcome to our YouTube channel civil services dream. तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में एक बार फिर से हम लोग UP PCS 2021 की टेस्ट सीरीज में Test-20 जो हम लोग वीकली टेस्ट करते हैं हर एक सब्जेक्ट का अलग से, तो इसमें पहले इसमें जो पहला हमारा होगा वो फिर से हम पॉलिटी डिस्कस करेंगे। इसमें काफ़ी अच्छे क्वेश्चंस हैं, तो आइए देखते हैं कौन कौन से हैं। तो देखिए, इसमें फर्स्ट क्वेश्चन है, प्रथम राजभाषा आयोग का गठन किसकी अध्यक्षता में हुआ था? ऑप्शन देखिए, B G Khare, Kuldeep Singh, B B D Jatti और श्री शेषन। क्वेश्चन वन का जो करेक्ट आंसर है वो है option A, B G Khare. प्रथम राजभाषा आयोग का जो गठन है वो बी जी खरे की अध्यक्षता में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number two. Next question है क्वेश्चन नंबर टू। क्वेश्चन टू में दिया गया आपातकाल से संबंधित कौन सा कथन सही नहीं है? तो इसमें चार कथन है, इसमें हमें देखना है कौन सा सही नहीं है। तो देखिए, राज्य की राज्यपालिका शक्ति संघीय राज्यपालिका जो कार्यपालिका शक्ति है, सॉरी, राज्य की कार्यपालिका शक्ति संघीय कार्यपालिका शक्ति के अधीन हो जाती है आपातकाल की स्थिति में। दूसरा है, केंद्र तथा राज्यों के मध्य विधायी शक्तियों के सामान्य वितरण का निलंबन हो जाता है, समाप्त हो जाते हैं, ठीक है, और राज्य विधायिका भी निलंबित हो जाती है। फिर है, जब राष्ट्रीय आपातकाल की उद्घोषणा लागू हो तब राष्ट्रपति केंद्र तथा राज्यों के मध्य जो कर हैं उनके संवैधानिक वितरण को संशोधित कर, कर सकता है, ठीक है, और राष्ट्रीय आपातकाल की स्थिति में लोकसभा का कार्यकाल इसके सामान्य कार्यकाल से एक वर्ष बढ़ा दिया जाता है। तो इसमें कौन सा स्टेटमेंट है जो सही नहीं है? तो क्वेश्चन टू का जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन बी, केंद्र तथा राज्यों के मध्य विधायी शक्तियों के सामान्य वितरण का निलंबन हो जाता है। अच्छा, आपातकाल की जब स्थिति आती है तो केंद्र और राज्यों के मध्य जो विधायी शक्तियां हैं उनका जो सामान्य वितरण किया गया है, ठीक है, डिस्ट्रीब्यूशन जो किया गया है कि केंद्र के पास कौन सी होंगी, राज्य के पास कौन सी होंगी, ये समाप्त कर दिया जाता है, इसका निलंबन हो जाता है। लेकिन जो राज्य की विधायिका है वो निलंबित नहीं होती है, ठीक है, तो इस वजह से ये स्टेटमेंट यहाँ पे गलत है। और ये वाले में जो दिया गया है कि आपातकाल की उद्घोषणा जब लागू हो जाती है तो राष्ट्रपति क्या करेगा कि केंद्र और राज्य के मध्य जो कर हैं उनको घटा या बढ़ा सकता है, मतलब उनमें संशोधन कर सकता है, ठीक है। बाकी यहाँ पे जो स्टेटमेंट है वो सब सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर थ्री। क्वेश्चन थ्री में है, कौन से दो अनुच्छेद आपातकाल की स्थिति में निलंबित नहीं हो सकते हैं? ऑप्शन है अनुच्छेद उन्नीस और तीन सौ अट्ठावन, अनुच्छेद बीस या इक्कीस, अनुच्छेद तीन सौ अट्ठावन या तीन सौ उनसठ, अनुच्छेद तेईस और चौबीस। तो क्वेश्चन थ्री का जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन बी, अनुच्छेद बीस और इक्कीस। तो पहले हम ये देख लें कि अनुच्छेद बीस और इक्कीस में है क्या। देखिए, अनुच्छेद बीस जो है वो ये कहता है कि अपराधों के दोष सिद्धि के संबंध में संरक्षण प्राप्त करने का अधिकार, ठीक है, मतलब इसमें ये कहा गया है कि अगर अपराध जो है उसका जो दोष है वो अगर सिद्ध हो गया है तो उनको संरक्षण यानी कि उनके अपराध के आधार पर एक साल की सज़ा या दो साल की सज़ा ठीक है, और फिर उसके बाद जो उस समय नियम बने होंगे उसी के आधार पर सज़ा, या फिर वो अपने बचाव के लिए कोई जो है मतलब कोई गवाह वगैरह जो है पेश कर सकें, तो ये सारी चीज़ें हैं, ठीक है। तो ये किसमें है? अनुच्छेद 20 के अंतर्गत है। अनुच्छेद 21 में प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता का संरक्षण, यानी कि अपने खुद की जो प्राण है उनकी जो है उनका संरक्षण, वो खुद उनकी स्वतंत्रता और उनका संरक्षण कर सकें। ये दोनों अनुच्छेद जब आपातकाल की स्थिति आती है तभी भी इनको निलंबित नहीं किया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर। क्वेश्चन फोर में है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? दो कथन है यहाँ पे। पहले में देखिए, अनुच्छेद तीन सौ अट्ठावन स्वतः ही आपातकाल की घोषणा होने पर अनुच्छेद 19 के अंतर्गत मूल अधिकारों का निलंबन कर देता है। जो अनुच्छेद 19 के अंतर्गत जो है पांच छह जो यहाँ पे स्टेटमेंट दिए गए हैं मूल अधिकारों से संबंधित, उनका ये निलंबन कर देता है। फिर अनुच्छेद तीन सौ उनसठ मूल अधिकारों का निलंबन स्वतः नहीं करता है, वो खुद नहीं करता है, यह राष्ट्रपति को ये शक्ति दे देता है कि वह मूल अधिकारों को निलंबन के निलंबन को लागू करे। तो इन दोनों में जो आ, कौन सा स्टेटमेंट पहला सही है, दूसरा सही है, दोनों सही है, कोई नहीं सही है, ये हमें बताना है, ठीक है। तो क्वेश्चन फोर का जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन सी, एक व दो दोनों सही है। देखिए पहले में कहा गया है कि अनुच्छेद तीन सौ अट्ठावन स्वतः ही आपातकाल की घोषणा होने पर अनुच्छेद 19 के अंतर्गत मूल अधिकारों का निलंबन कर देता है, ठीक है। जैसे 19 के अंतर्गत जो काफ़ी सारे जो इसमें क्लॉज हैं उनमें जो है उन्नीस ए उन्नीस बी ऐसे करके, ठीक है। तो उसमें सभी नागरिकों को जैसे अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का स्वतंत्रता का जो अधिकार है, या फिर बिना हथियार किसी जगह शांतिपूर्वक इकट्ठा होने का अधिकार, या संगठन बनाने का अधिकार, या भारत में कहीं भी स्वतंत्र रूप से घूमने का अधिकार, इस तरीके के जो अधिकार जो कि उन अनुच्छेद उन्नीस के अंतर्गत आते हैं, ठीक है, इन्हें अनुच्छेद जो तीन सौ अट्ठावन है वो स्वतः ही आपातकाल की घोषणा होने पर इन्हें जो है इन मूल अधिकारों का निलंबन कर देता है। लेकिन अनुच्छेद उन, जो उनसठ है ये मूल अधिकारों का निलंबन स्वतः नहीं करता, बल्कि ये जो है राष्ट्रपति के को दे देता है कि वो जो है इसको लागू करें, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव। क्वेश्चन फाइव में है, राष्ट्रीय ध्वज प्रदर्शन का अधिकार सभी भारतीय नागरिकों एवं निजी संस्थाओं को कब प्राप्त हुआ? ऑप्शन हैं भारतीय ध्वज संहिता 2002, हिंदी संस्करण 24 जनवरी 1950, राजकीय अधिनियम 2005, या इनमें से कोई नहीं। तो देखिए क्वेश्चन फाइव का जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन ए, भारतीय ध्वज ध्वज संहिता 2002। सात साल चली जो कानूनी लड़ाई थी उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि देश के प्रत्येक नागरिक को आदर, प्रतिष्ठा एवं सम्मान के साथ राष्ट्रीय ध्वज फहराने का अधिकार है, ठीक है। ये कब कहा गया था? ये भारतीय ध्वज संहिता 2002 के अंतर्गत कहा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स। क्वेश्चन सिक्स में है, राष्ट्रगान की वर्तमान संगीत में धुन को बनाने का श्रेय किसको जाता है? ऑप्शंस हैं बंकिम चंद्र चटर्जी, रहमतुल्लाह सयानी, कैप्टन राम सिंह ठाकुर या फिर रविंद्रनाथ ठाकुर।
क्वेश्चन सिक्स का जो करेक्ट आंसर है वो है option C, captain Ram Singh Thakur. देखिए जो राष्ट्रगान के वर्तमान संगीत में धुन है, इसको बनाने का जो अधिकार है वो हिमाचल प्रदेश के स्वतंत्रता सेनानी कैप्टन राम सिंह ठाकुर को जाता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन। क्वेश्चन सेवन में कहा गया है कि जो गंगा डॉल्फिन है उसको कब राष्ट्रीय जलीय जीव जलीय जीव घोषित किया गया था? ऑप्शन है पाँच अक्टूबर 2009, चार नवंबर 2008, दो जनवरी 2002 या दस अप्रैल 2014। क्वेश्चन सेवन का जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन ए, पाँच अक्टूबर 2009। गंगा डॉल्फिन को राष्ट्रीय जलीय जीव, भारतीय भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव जीव पाँच अक्टूबर 2009 को घोषित किया गया। ठीक है, देखिए अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट। इसमें दिया गया है कि इनमें से कौन सा कथन सही है। ठीक है, तो ये ध्यान दीजिएगा, इसमें बोला गया है सही कौन सा है ये बताना है। तो देखिए इसमें पहला है ग्रंथालय समिति द्वारा, ग्रंथालय समिति जो है उसके द्वारा प्रदान की जा रही जो सेवाएं हैं उनका सभा के दोनों सदनों यानी कि जो उच्च सदन और निम्न सदन है उनके सदस्यों द्वारा पूरी तरह इसका उपयोग करना, जो भी सेवाएं दी जा रही हैं उनका पूरी तरह उपयोग करना। ठीक है, ये ग्रंथालय समिति के अंतर्गत आता है। ठीक, उसके बाद है सरकारी उपक्रमों की समिति के द्वारा, सरकारी उपक्रम की उपक्रमों की जो समिति है उसके द्वारा ऐसे विषयों की जांच की जाती है जो सदन या अध्यक्ष द्वारा निर्दिष्ट न किए जाएं। उसके बाद है लोक लेखा समिति में राज्यसभा के सदस्यों को सदस्यों को सह सदस्य माना जाता है, परंतु उन्हें मत देने का अधिकार प्राप्त नहीं है। और लास्ट में है प्राकलन समिति में दोनों सदनों, तो जो प्राकलन समिति है इसमें दोनों सदनों यानी राज्यसभा और लोकसभा के सदस्य शामिल होते हैं। तो यहाँ पे चार स्टेटमेंट, चारों स्टेटमेंट है, इसमें हमें बताना है कौन सा सही है। तो क्वेश्चन एट का जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन ए। ऑप्शन ए में जो कहा गया है कि ग्रंथालय समिति द्वारा प्रदान की जा रही जो सेवाएं हैं उनका सभा के दोनों सदनों के सदस्य जो हैं उनके द्वारा पूरी तरह उसका उपयोग करना, ये स्टेटमेंट ग्रंथालय समिति का जो दिया गया है वो एकदम करेक्ट है। अच्छा, दूसरे में जो कहा गया है कि सरकारी उपक्रमों की समिति के द्वारा ऐसे विषयों की जांच की जाती है जो सदन या अध्यक्ष के द्वारा निर्दिष्ट किए जाते हैं, ना नहीं होगा, ठीक है, किए जाएं। फिर नेक्स्ट में है कि लोकलेखा समिति में राज्यसभा के दो सदस्यों को सह सदस्य माना जाता है, परंतु उन्हें मत देने का अधिकार नहीं है। ये स्टेटमेंट में सही है कि उन्हें मत देने का अधिकार प्राप्त है। ठीक है, लास्ट में प्राकलन समिति जो होती है इसमें केवल लोकसभा के सदस्य जो होते हैं वो भी तीस सदस्य, ठीक है, लोकसभा के तीस सदस्य ही इसमें शामिल होते हैं, उन्हीं को ही शामिल किया जाता है। राज्यसभा के जो सदस्य हैं उनको शामिल नहीं किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन। क्वेश्चन नाइन में है पंडित नेहरू ने आंध्र प्रदेश राज्य में पंचायती राज का प्रारंभ कब किया? ऑप्शन हैं ग्यारह अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ, दो अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ, पाँच नवंबर उन्नीस सौ छियासी या चार अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे।
क्वेश्चन नाइन का जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन ए, ग्यारह अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ। ग्यारह अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को पंडित नेहरू ने, पंडित जवाहरलाल नेहरू ने आंध्र प्रदेश राज्य में पंचायती राज का प्रारंभ किया था। तो लास्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन, जिसमें है क्वेश्चन टेन में है भारत की संचित निधि में कोई धन किस विधेयक के अधीन निकाला जा सकता है? ऑप्शंस हैं विनियोग विधेयक, लेखानुदान, धन विधेयक या फिर वित्त विधेयक। क्वेश्चन टेन का जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन ए, विनियोग विधेयक। विनियोग विधेयक के अंतर्गत यही विधेयक है जिसके अधीन भारत की संचित निधि से कोई भी धन निकाला जा सकता है। सरकार द्वारा संचित निधि से जो रकम है वो रकम निकासी को मंजूरी दिलाने के लिए संसद में प्रति जो प्रस्तुत विधेयक है वो विनियोग विनियोग विधेयक कहलाता है। ठीक है, मतलब कि सरकार के द्वारा जो संचित निधि से रकम निकाली जाती है उसके लिए जो विधेयक है वो कौन सा होगा? विनियोग विधेयक। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो यहीं पे ही एंड होती है। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Thanks for watching.